गिर्ते भूजल इस्तर को ध्यान में रखते हुए भूगर्व जल संपदा महत्वकी जन जागरुकता के लिए 16 से 22 जुलाई तक भूजल सप्ताह मनाया जाएगा, साथी अगामी स्वतंतृता दिवस को लेकर भी तैयारिया तेज हो गई है, जुसके तहट पूरे नगर में 4 2232 तिरंगा लगाने का लक्ष है, इसको लेकर लोगों को जल संदक्षवर के लिए जागरुक करने के साथ ही हर घर जंडा लगाने के लिए प्रेरिद किया जाएगा, इयो के अन पाठक ने बताए कि भूचल सप्ताह हर साल की तरह इस बार भी 16 से 22 जुलाई तक मनाया क्योंकि आने वाले समय में पानी का लेवल बहुत ही कम हो जाएगा, अगर सही समय पर सोचा नहीं गया तो हमको नहाने के लिए भी पानी खरीदना पड़ेगा, उन्होंने कहा कि पानी की एक बूंद को बचा है, सभी लोग पानी के महत्व को समझे और पानी व्यार्थ ना है, सरकार की मंचा की अनरूप इस बार नगर पंचायत पुर्वा में 4232 तिरंगे फैराने हैं, जिसके लिए वह अपील करते हैं, इस पावन पर्व को विशेश रूप से मनाने के लिए नगर पंचायत का सहयोग करें, ताकि नगर पंचायत का ना पूरे जिले में ही नही बलकि प्रदेश में नंबर वन पर हो, इसके लिए सभी नगर पंचायत में जंडा दान भी करें, ताकि ये अभियान सफल हो सके और हम अपने लक्ष से ज्यादा नगर में जंडे फैराएं कि आने वाले समय में जो हमारे जो जनरेशन है जो हमारे बच्चे हैं वो ऐसा बाद में ना कहें कि पानी का रेट और दूद का रेट इस समय जैसे की लगबद बराबर हो गया है, कि पानी बिल्कुल और पानी का लेविल इतना ज्यादा नीचे गिरता जा रहा है कि आने वाली जनरेशन को इसमें बहुत प्रॉब्लम होने वाली है, पानी बिल्कुल भी लेविल इतना कम कि आने वाले 10-20 सालों में हम लोग को पानी की समस्या से इतना दूजना पढ़ेगा ऐसा समयाना की जब हम नहाने के लिए ऊथे headlights चैनल दोड़ें एंग तो पीजेंदे हैं को जगह-चлагह भरीदना ही परता है नहाने के लिए बचाएं और हम चाहते हैं कि पत्रकारों के माध्यम से यह संदेश इतना वाइरल किया जाए कि जो है पानी के इंपॉर्टन्स को समझें पानी को बचाएं इस वर्ष जो अपना सवतंत्रता दिवस है वो विसेश रूप से मनाया जा रहा है और हर घर तिरंगा इस बार फैरा संब्रांत व्यक्ति हैं छेत्र के वो लोग आगे बढ़के आया और उनसे अन्रोज भी है कि वह आगे बढ़के आएं और इसमें सहयोग प्रदान करें जंडा दान भी करें और अपने हां लगाए भी बड़े सम्मान के साथ जंडे को लगाना है और जंडे को उतागना है हरगर्त ठिलंगा अभ्यान के लिए हमारे हां पूरवा को 4232 तर क्री जिसने हमारे व्यापारियों से बीजाख ओई है और यहां के संभण व्यक्तियों से बीजाख हुई हैं और हमारे पत्रकार बंदमों को भी हमने इस बारे में जैंडे समराघ कि ओद करा दिया है कि इस